जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Seibei Classes में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 10th का economics. ये चैप्टर नंबर छठा हो जाएगा, जिसका नाम है वैश्वीकरण। इस चैप्टर से जितने भी VVI question बनते थे वो सारे VVI question को इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। पहला क्वेश्चन दिया गया है, नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है? उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं? एक, दो, पाँच या फिर चार। तो वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं? पाँच हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? तो इसका आंसर जिसे भी पता है वो कमेंट जल्दी से कर दो। जिसका कमेंट सबसे पहले होगा और सही होगा उसके कमेंट को मैं पिन कर दूंगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से सभी बहुराष्ट्रीय कंपनी है। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण का अर्थ है। तो वैश्वीकरण का अर्थ है व्यापार, पूंजी, तकनीक हस्तांतरण, सूचना प्रवाह द्वारा देश की अर्थव्यवस्था का विश्व अर्थव्यवस्था के साथ समन्वय। अगला क्वेश्चन है, पार्ले समूह के थम्सअप ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया? कोका कोला ने खरीद लिया। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है? तो पार्ले जो है वो बहुराष्ट्रीय कंपनी नहीं है। अगला क्वेश्चन है, ग्राहक देखभाल सेवा के लिए प्रयोग किया जाता है। तो क्या प्रयोग किया जाता है? Call centre. अगला क्वेश्चन है, पूरे विश्व में आर्थिक वर्चस्व बना हुआ है ब्रिटेन, अमेरिका, रूस या फिर फ्रांस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अमेरिका। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों को निर्धारित करने वाली संस्था कौन है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन व्यापार अवरोधक है? आयात कर, निर्यात कर, ये दोनों ही व्यापार अवरोधक हैं। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण से बिहार के किस उद्योग को प्रोत्साहन मिला है? तो किस उद्योग को मिला है? पर्यटन उद्योग को मिला है प्रोत्साहन। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण के फलस्वरूप विभिन्न देशों के बीच वृद्धि हुई है। आयात में, निर्यात में, दोनों में वृद्धि हो गई है।
अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण से लाभान्वित होते हैं उत्पादक, उपभोक्ता दोनों ही लाभान्वित होते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में राज्य नियंत्रित उद्योग के उदाहरण है डाक तार विभाग, रेलवे, सुरक्षा उद्योग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? Ford Motors, Coca Cola, Nokia, ये सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा आर्थिक सुधार संबंधी नवीन आर्थिक नीति अपनाई गई, मतलब नई आर्थिक नीति कब अपनाई गई? तो जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई तो कब हुई? उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण के फलस्वरूप दो देशों के उत्पादकों के बीच प्रतिस्पर्धा बढ़ गई है, यानी बढ़ जाएगी, बढ़ गई है। अगला क्वेश्चन है, सरकार की नवीन आर्थिक नीति का अंग है, मतलब नई आर्थिक नीति का अंग है उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, ये तीनों ही अंग है। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण से भारत को क्या लाभ होने की संभावना है? तो वैश्वीकरण से कुशलता में वृद्धि, रोजगार के अवसरों में वृद्धि, उत्पादकता में वृद्धि, ये तीनों ही लाभ मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण से किसके जीवन स्तर में सुधार हुआ है? सभी लोगों के जीवन स्तर में सुधार हुआ है। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन सी संस्था वैश्वीकरण के विस्तार में सहायक हुई है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक, विश्व व्यापार संगठन, ये तीनों सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू टी ओ का विस्तार विस्तृत रूप है, तो डब्ल्यू टी ओ का विस्तृत रूप है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण के मुख्य अंग कितने हैं? तो वैश्वीकरण के मुख्य अंग पांच हैं। अगला क्वेश्चन है, वैश्वीकरण को संभव वैश्वीकरण को संभव बनाने वाले कारक हैं प्रौद्योगिकी में प्रगति, सूचना एवं संचार का विकास, का और खा दोनों सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में विश्व व्यापार संगठन में कुल कितने देश हैं? तो कुल कितने देश हैं? एक सौ उनचास देश हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो कहाँ है? जिनेवा में है।
अगला क्वेश्चन है, देश की प्रगति के लिए बिहार की प्रगति अनिवार्य है, यह कथन किसका है, यानी यह किसका कर्तव्य है, किसने कहा था, वक्तव्य है, किसका वक्तव्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था। अगला क्वेश्चन है, विदेशी निवेश का उद्देश्य होता है, क्या होता है? अधिक से अधिक लाभ कमाना। अगला क्वेश्चन है, बाजार का व्यापक विस्तार अब हो गया है, कहाँ तक हो गया? पूरी दुनिया में। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप ज्योग्राफी, हिस्ट्री और साइंस का वीडियो देखना चाहते हैं objective question, तो उसका भी वीडियो मैंने बना दिया है, ठीक है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहां से आप लोग जरूर देख लेना।